हेलो व्रिवान नमश्कार सभी को दिस इस महिस्तोनी डिरेक्टर महिंद्रा लाउं इस्टिटूट आज का सेशन है वो एक स्पेशल सेशन होने बाला है स्पेशल सेशन के अंदर हम लोग क्या पढ़ेंगे इंडियन एविडेंस का सूपर फास्ट रिविजन अब सूपर फा आपकी रहेगी फॉर्म फिलने की स्टार्ट करने की फॉल्फिलिंग करने की आपकी लास्टिट कॉन से रहने वाली तो सब कुछ और उसके बाद उसका स्लेबस क्या कुछ आपका पेपर प्री के अंदर होंगी क्या स्लेबस रहेगा कितने माक्स का आपका एक पेपर वाले हैं तो as you all know की judiciary के परपत से या फिर लोग का किसी भी subject देख लें या फिर लोग का कोई भी आप उठा के exam देख लो उन सब exams के अंदर अपना क्या है इंडियन evidence act की help तो आपको चाहिए चाहिए अब जैसे की हर्याना एडी है जल्दी उसका exam आने वाला है तो उसके लि कि क्योंकि हम लोग क्या है इसको civil law के साथ भी और criminal law दोनों के साथ deal करते हैं दोनों के अंदर इसकी help चाहिए होती है क्योंकि किसी भी judicial proceeding को complete करने के परपत से evidence की अपने आप में एक अलग रोल रहता है तो उन सब चीजों को पूरा करने के लिए हमारे पास होता है इंडिय करें तो अपने इस सेशन को सथे इंडियनरव अब इंडिया वाल का मतलब इंडिया है वह अपने आप में जो व्रड़ है वह ओप्टाया गया है एविडियर वर्ड से लिटिन टामे एवेडेरि जिसका मतलब होता है टू क्यर्ट किसी भी चीज को प्रूफ करना या फिर क कीसी भी बात को क्लियर कर देने से मतलब हमारा होता है कि वह अब एविदेंस की डेफिनेशन जो है एक तरीके से वह देरिखिये section 3 of the Indian evidence अब क्या वह अपने आप में exhaustive definition है क्या कुछ नहीं है तो सब कुछ अब detail में start करने 1872 के अंदर हो रखिये फिर बात आती है कि इसको draft किसने कर रखा है सर जैंस स्टीफन नाम के वहाशेजी रहे हैं जिन्होंने क्या है इस एक्ट को जो है 1872 के अंदर सब्मिट कर दिया था फाइनली ड्राफ्ट करने के बाद तो फादर ऑफ इंडियन एवेडेंस एक्ट आ जाए तो सर जैंस स्टीफन लिखेंगे उसके वाद है कि क्या यह अपने आप में exhaustive act है तो not exhaustive in act रहेगा फिर है कि क्या यह लेक्स 40 है यह फिर आपका लेक्स लोग होती है तो इस लोग हम लोग क्या बोलते हैं next फूरी लोग बोलते हैं law form के रुप में यह आपका law of country के रूप में यह अपलिके बिल होते हैं फिर बाता था कि यह सिविल और क्रिमिल दोनों प्रसेडिंग के उपर यह एपलीकेबल रहता है वितने पार्ट है इसके अंदर लिए आपने एक्ट नहीं रखता है फिर बात आते हैं कि जो एफिडेविट है उसके उपर यह लोग अप्लाइख नहीं होगा फिर बात आते है कि यह एक्शुलि जो है किस पर बेस्ट यह इंगलिश लोग पर बेस्ट होता है यह अपने आप में इक और ग्रुंडेटिंग कि वह अपने आप में क्या है वह अपने आप में क्या है कि एक not exhaustive definition बता रखी उसके अंदर कि वह सारे परसन जो कि entitle होंगे evidences लेने के लिए तो एक specifically कुछ नहीं बताया गया उसके अंदर बिता रखा कि यह परसन हो सकते हैं यह जिनको court allowed करें या फिर कोई भी जज हो सकते ह है external fact हो सकते है psychological fact हो सकते है physical fact हो सकते है या फिर आपके positive और negative तो जो आपके प्रिंसिपल फैक्ट है उनको हम लोग क्या बोलते हैं और जो आपके जो इसके उपर डिस्प्यूट हो मतलब कोई बी ऐसा एक फैक्ट है जिसके उपर एक पार्टी जिसको डिनाय करती है जो बी डिस्प्यूट बोले तो कि एक ऐसा फैक्ट है जो दूसरी के साथ लेगली चनेक्टिड हो जो की सेक्शन नमबर 55 के बीच में फोल करता है नेक चेप्टर के अंदर आएगा तो वहां पर जब आपके दो फैक्ट आपस में चैनेक्ट हो जाएंगे तो उनको व्लोग बोलते हैं कि यह रेलेवेंट अब उसके साथ सवाल आता है कि क्या सारे के सारे अपने एड्मिसिबल होंगे तो ऐसा कुछ नहीं होता है मतलब वह फैक्ट जो की आपके अपके अंदर फैक्ट के अंदर जनरली बता रहा कि कोन से फैक्ट के बीच में आपके बताएगे कि रेलेवेंट से कैसे क्या कुछ रहती है फिर बाताती है कि जो एविडेंस है उस वर्ड को डिफाइन किया गया है सक्षिन 3 के अंदर डिराइव कहां से और लटें टाम थी जैसे मैं आपको अलड़ी बताया है उसके बाद बात आती है कि ओरल और डोकुमेंटरी दोनों तरीके के हो सकते हैं फिर जो है डेफिनिशन वह आपके अपने आप में एक्जोस्टिन डेफिनिशन दे रखें सक्षिन 3 के अंदर है यह आपके सरकम्सांशल भी हो सकते हैं और बह सब्सक्राइब करता है जो की वीडियो कॉन्फरेंस के थू किये गए किसी भी वीडियो को भी अपने एक एविदेंस मनता है को फिर बोलता है कि आपका क्रिमिनल और जो आपके सिविल केसे हैं उनके अंदर स्टेंडर और प्रूफ जो होगा वो अपने आप में अलग लग जो है उस कंक्लूजन पर पहुंचने के लिए उसके बास क्लियर कट सारे ग्राउंड हो तो वह आपका बियोंड रिजनेबल डाउट बोला जाकता है फिर आपका जो आजाता है सेक्शन 4 प्रोवाइड करता है कुछ प्रिजंप्शन के रिगार्डिंग आपकी बात करता है में प्रिजूम है शेल प्रिजूम है और आपका कंक्लूजिव प्रूफ होता है उनकी बात करते हैं तो जो आपकी तीन काइंट्स की होती है एक प्रिजंप्शन अफेक्ट होगा दूसरा प्रिजंप्शन फ्लो होगा फिर आपकी मिक्स्ट प्रिजंप्शन फेक्ट लो हो जो कि आपकी revertable nature की रह सकती हैं फिर आपका आता है conclusive है जो कि अपने आप में हमेशा कह रहती है irrevertable रहती है जब तक कि जिस section के अंदर वो बात बताईगे यह उसी section के नीचे कोई proviso ना मिले जनरली section हम लोग देखते हैं इसके लिए 1-1-2, 1-1-3, section 41 अब 1-1-2 आपका क्या बत करता है conclusiveness बताता है किसी भी बच्चे की legitimacy के regarding तो during the valid marriage और during the continence of the valid marriage जब भी किसी couple का बच्चा होगा तो वो उनहीं couple का बच्चा बाना जाएगा यह अपने आप में conclusive evidence है यह conclusive proof है कि वो उसी का बच्चा है लेकिन अगर husband या फिर wife दोनों मेंचे कोई भी person ऐसा प्रूफ कर दे generally husband की बात करते है husband अगर यह प्रूफ कर दे कि उसका उसकी wife के साथ कोई physical relation नहीं रहा है उसकी conceive कर यह तो वहाँ पर प्रूफ आपका करा जा सकता है कि यह उसका बच्चा legitimate नहीं है तो इस बात को जो presumption of fact presumption of law जो की conclusive nature की लगाई थे उसको हम लोग क्या कर सकते हैं हरी बटाजी हो सकती है फिर उसके लिए section 5 डील करता है उसके बाद की जो भी fact है वो वो क्या दिये जाएंगे evidence के लिए जाएंगे मतलब जो भी relevant होंगे ना उन्हीं के evidence जो है दिया जा सकते हैं एविदेंस में भी गिवन ओफ दिफेक्ट इन इशू और relevant या तो फेक्ट इन इशू के बाद अपने relevant fact के लिए आप अपना evidence दे सकते हो फिर आपका है कि there is a difference between the reality of the fact and admissibility of the fact है अपने आप में जीनस बोली जाती है admissibility अपने आप में species होती है फिर आपका section 6 आ जाते है section 6 के अंदर आपके rest के style का जो provision है एक principle वो दिया गया है जिसका मतलब होता things said and done मतलब कि कोई भी आपका fact है जिसका किसी भी अलग-अलग time के उपर या फिर आपके same time के उपर same way के अंदर जब आपस में connected होते हैं मतलब एक चीज़ यहां पर simple language में यह रहता है कि जब भी किसी एक act को complete करने के लिए उससे जुड़े हुए बहुत सारे और fact होंगे जो बहुत सारे fact जुड़ने के बाद एक transaction को create करते हैं तो यह जो एक कड़ी बनेगी एक तरीके से अपकी जो कड़ी बनेगी मतलब series of act है तो वो सारे के सारे अपने अपने क्या है उनके उपर इशू होता ही नहीं है मतलब किसी का murder हुआ तो murder करने के लिए क्या करोगे किसी ने चाकू खरीदा है कोई अपनी क्या कर रहा है एक तरीके से अपना कोई conspiracy रच रहा है या फिर गाड़ी चोरी कर रहा है या फिर आपने गण चोरी करी है किसी ने shooting करी उसके बाद मर्डर हुआ है जो बीच में जो transaction की बीच में जो effect गड़ी तुए जैसे चोरी करना या फिर फिर किसी की गण लूटना या फिर गाड़ी चोरी करके लेकर आना तो यह फैक्ट इन इशू तो नहीं है लेकिन वह connected है में फैक्ट इन इशू के साथ तो इसलिए यह बग की जो बचे हुए फैक्ट है वो क्या अपने अपने हो जाएंगे तो यह section 6 के अंदर फोल करता है यह अपने अपने एक Latin phrase है Latin phrase बोले जाता है और इसका मिनिंग होता है things said and done in the course of the same transaction है फिर आपके कुछ साइक्ट होते हैं जो की कंपना ही करते है फिजिकल एक में भी पार्ट ऑफ दी रेस के स्टाई है इसका भी पार्ट हो सकते हैं फिर narrative of the past occurrence by the way of standard is not the part of the rest के स्टाई फ आपकी बात अपने आप में एक evidence नहीं बोले जाएगी section 7 आ जाता है section 7 आपके बात करता है relevance of the occasion cause effect or state of things and opportunity section 8 के अंदर आपकी बताई गई है motive preparation की बात करता है फिर relevancy of conduct is also mentioned in section 8 section 8 के अंदर आपकी conduct के बारे मिता गया है conduct आपका चेक कोई साभी हो previously भी हो सकता है और subsequent भी हो सकता है फिर आपका बात करता है motive जो है alone cannot be a sole ground of conviction of an accused accused की soul conviction का एक sole ground नहीं बन जाता है section 8 के अंदर दिया गया motive है अब motive के regarding आपके सबसे ज़्यादा question आते हैं पीटे के अंदर कि which of the following is not fall under which section of the Indian evidence sector उसके अंदर आपके section number या तो mention करा होगा या फिर motive word को define आपने वहां पे mention कर रखा होता है तो बोलते हैं कि motive word जो यहां पर दे रखा है वह कौन से section में आएगा या फिर section 14 लिखे मिलेगा कि उसके अंदर इन्में से कौन सा fall नहीं करता है तो जो motive है वह आपना कर क्या होगे motive word section 14 में fall नहीं करता है वह section 8 का पाट है फिर section के अंदर आपका 9 में deal करा गया है एक explanatory और introductory होता है उसके अंदर आप TIP को देखते हो टेस्ट identification प्रेड है और टेस्ट identification प्रेड ओल्वेज आपके unknown persons की करी जाएगी जो की एक अपने आप में identification प्रेड के तुरू जो भी evidences निकल के आएंगे वह आपके substantive nature के नहीं रहते हैं वह आपकी cooperative nature रहता है फिर section 10 में आ जाता है कि 10 जो है वह आपने आप में deal करता है जो conspirator के लिए conspiracy से लेटर आपकी things said and done by the conspirator वह सारी चीज़ें आपकी relevant होंगी section 10 के अंदर है जो आपका section 10 है वो आपका एक तरीके से theory of urgency के बात करता है वो theory of agency एक तरीके से doctrine of agency का rule आपका अपलाई होता है section 10 के अंदर है जो भी सारे person उसके अंदर होंगे वो सारे के सारे conspiracy के अंदर जो person होंगे उन सबको hold liable करा जाएगा अंदर section 120 A and B of the Indian Penal Code also फिर आपका बात करता है rule of plea by के बारे में बात करीगे section 11 के अंदर की वो fact जो कि otherwise relevant नहीं है relevant हो जाएंगे section 11 के साब से तो यहाँ पे rule of any by है कि मिले presents elsewhere है at the time of the commission of the crime a person is present elsewhere तो यह चीज़े आपके section 11 डील करता है फिर actually मतलब कि किसके दौर अपली ली जाती है इस बात की तो यह actually आपके एक्यूस के दौरा अपली ली जाती है कि मैं वहाँ पर present नहीं था at the time of the commission of the crime में फिर आपका बोलता है कि the fact showing the existence of the state of mind तो वह आपकी बात करता है intention के बारे में हो सकते हो सकता है इल्विल हो सकती है rationalist हो सकती है negligence हो सकता है या फिर आपके relevant जो कि section 14 के अंदर ये फोल करते हैं तो यह सारी चीज़े section 14 के अंदर डील करी गए है उसके बाद आपका 15 आ जाएगा 16 आ जाएगा एक बर उनको देख लेने जाके 15 जैसे की मतलब बताता है कि कुछ जो एक्ट हुआ है कोई बिगटना हुई वह आपके इस एक के अंदर जो अपने एक इलस्टेशन दे रखे वह दे रखे इसके रिगाडिंग मकान के बारे में कि घर का इंशॉर्णिस करवा के उसको जला लेगा तो यह सारी चीज़े बाद में जब पता लगेंगी कि भार बार यह सेम घटना हो रही है तो वह पस वह जो इसक्षिन ट्वेल्फ थर्टीन इन सेक्षिन को एक बार आपके जाके देखना है कि जहां पर सेक्षिन ट्राइल बात करता है कि जब भी कोड किसी भी केस के अंदर कॉम्पनेशेशन के एक अमांट को फिक्स करेगा तो किन-किन फैक्ट का वो सहारा लेगा जिनकी बज़े सेक्षिन नमर 17-31 जो कि आपके अड्मिशन और अपना कंफेशन के रिगार्डिंग बात करता है तो सक्षिन 17 इस तो बेरेट विट सेक्षिन 58 58 के अंदर आपका बताया गया है जुडिशल कंफेशन या फिर जुडिशल अड्मिशन एक तरीके से हैं और एक्सल जुडिश करता है कि जो सेक्षिन 18-20 के अंदर फोल करेगी वह सारी चीजें आपकी एक तरीके से वो परसन के बारे में बताता है कि कौन-कौन से परसन जो की अड्मिशन कर सकते हैं तो डारेक्ली कोई परसन कर सकता है उसके भी आपके कोई और परसन कर सकता है जिसको उसने परसन के दिवारा करा जा सकता है जो भी रिप्रेजेंटेटिव के अंदर आपका शूट फाइल करेगा फिर अड्मिशन इस एड्मिशन इस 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 टेट्मेंट मेट बाइब बाइब परसन अगेंस्ट हिमसेल्फ खुद के खिलाफ आपका अबिटन्स मतलब कि एक तरीके के अंदर क्या फराइब कर लेना कि हा मैंने इसको मारा हैं तो यह अपने पर फोल करेगा कंफेशन के अंदर और जो अपका क्या है तो यह आपके अपके पार्ट के अंदर आता है जो कि सेक्षन 58 में बताया गया अब 58 के अंदर क्या है कि कोई ऐसा अफ्ट है जो कि किसी पार्टी ने इसल पने अड्मिट कर लिए एक स्पेस्क्ली या फिर वो एक्टी हो जाते हैं किसी भी स्टेज पर जाके हेरिंग के ताइम पर मैं इसको एड्मिट कर लूँगा रखे तो प्रूफ करने के लिए भी एविडेंस लाने के लिए कोर्ट उसको बोल सकती है फिर आपका बोलता है कि रिलेवन से अड्मिसिबिल्टी ऑफ दी एड्मिशन हैस बिन प्रोवाइड इन सेक्षन 21 ऑफ दी इंडियन अवेशन हमेशा आपके क्या होने चाहिए सेल् अपने प्रोव नहीं है इस चीज को करने से उसको रोका जा सकता है तो जो कि यह सेक्षिन 31 में डिल कर जाएगा फिर बोलता है कंफेशनल स्रीटमिट के अंदर कंफेशन के अंदर क्या होगा यह भी अपने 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 एक एड्मिशन है टेकिन अपने एक्षिन किसका है डिरेक्ट गिल्ट का अपने चाहिए जो बोलता है जो भी इस और अपने लिख और रिलेवेंट फेक्ट इंफरेंस निकल के आएगा उसके बेस पर अपना अंदाजा लगाएगी यहां ओफेंस हुआ है फिर बहुत है confession must either admit in terms of the offenses or at the rate substantially all the effects which constitute the offense, मतलब इस तरीके से होना चाहिए जहां से पता लगे कि offense commit हुआ है, फिर बहुत है statement में भी inculpatory in nature, inculpatory nature हो सकता है, exculpatory in nature भी हो सकता है but only inculpatory statement amount to the confession, मतलब किसी भी person ने statement दी है कि कोई भी inculpatory और exculpatory का mixer, तो court can admit the inculpatory part and exclude the exculpatory part also, फिर बोलता है statement दिविजज़ पाइटरी confessional may be admitted in evidence, जो भी आपका पाइटरी confessional लगेगा, उस उसको admit कर सकती, बाकी को खोड़ सकती है, फिर बोलता है कि जो भी section 21 के अंदर relevant है, उनको भी confession के तोर पे admit किया जा सकते है फिर बोलता है confession आपका एकसा judicial भी हो सकता है, judicial भी हो सकता है judicial बोलेंगे तो हम लोग judge के सामने, याग majesty के सामने, court के अंदर करा जाएगा एकसा judicial के अंदर किसी भी any other person हो सकता है, like doctor है पुलिस officer है, any other private person हो सकता है, लेकिन उनके अंदर सबसे ज़्यादा corroborative value किसकी रहेगी, जो आपका police officer या फिर किसी भी authority वाले person के सामने करोगे तो उसकी ज़्यादा evidence value होगी, बाकियों के अपेक्षा फिर आपका जो confessional, आपका होगा judicial confession, वो सरफ आपका court या magistrate के सामने करा जाएगा extra judicial किसी भी other person के सामने हो सकता है, वो आपको मैंने बताया फिर 24 आपका बताता है कि किसी भी person के उपर एक तरीके से अगर inducement, threat और आपका promise कोज करकी अगर आपने कोई भी confession करवा ले है, उसकी कोई value नहीं होगी, मतलब किसी भी person का statement जो भी confessional statement होगा जिस तरीके से 164 CRPC के अंदर बता रखा है, तो वो आपका क्या होगा, free will के साथ voluntarily करा होना चाहिए, उसके लिए उसको पहले warning देगा, कि आपके खिलाफ इस statement को बाद में evidence के तोर पर यूज करा जाएगा, उसके बाद इसकी confession statement ले जाएगी, जब वो free will से देगा, ठेकिन अगर police officer के सामने, अगर कोई भी statement दी है, उसको हम लोग कभी confession के तोर पर यूज नहीं कर सकते, वो relevant हो सकता है, ल आपका co-accuse के दवारा करा जाता है, वो भी relevant होगा, generally नहीं हो सकता है, कह सकते हैं, कि मतलब जैसे A और B दोनों person नहीं मिलके कोई offense कर रखा है, तो A person यह जाके बोल दे कि मैंने, और B नहीं मिलके एक offense कर रखा है, तो वो अगर उन दोनों person का same trial चल रहा है, एक ही trial के ओपर फिर आपका बोलता है कि confession for the purpose of evidentiary values regarded as the highly reliable, वो आपका highly reliable होगा, फिर बोलता है judicial confession is presumed to be true and correct, it shall be the substantive piece of evidence, अकर judicial confession हो तो उसको true मानेंगे, क्योंकि जज़ और court के सामने है, तो वो अपने आप में substantive piece of evidence भी हो सकता है, फिर बोलता है evidentiary value के लिए जो extra judicial confession है, उनको good piece of evidence बोल सकते है लेकिन confession should be correlated with the other independent evidences also, फिर बोलता है retracted confession is also admissible in evidence, but it will have the less evidentiary value, मतलब अगर retracted कोई भी confession है तो उसको हम लोग less value दे सकते हैं, लेकिन ये corroborate in nature का फिर भी हो सकता है, confession जो है वो आपका क्या होगा, criminal cases के साथ हमेशा deal करता है, तो ये सारी चीज़ें आपकी confession और admission के regarding थी, अब साथ है अपने डाइन declaration के regarding, डाइन declaration आपका deal किया गया है section 32 clause, वन के अंदर जिसके अंदर पकालन स्वामी वसेज एंप्रर का case है, अब उस case के अंदर क्या बोलता है कि कोई भी person अपनी मृत्यू के कारण के बार में किसी भी person को बता दे, तो वो क्या रहती है, उसको बोलत मरने वाला है, तो वो कभी भी जूट है, जो नहीं बोलता है, तो इस वज़े से हम लोग विश्वास करते हैं कि मरने के टाइम पे दीगी उस बंदी की statement को हम लोग relevant माल लेते हैं, तो अब ये जो confession एक तरी किसी जो आपके मतलब कि कोई ऐसा पसन है, जो कि अभी मर चुका, या फिर मिल नहीं रहा है, गायब हो रखा है, या फिर अगर उसको court के सामने लिखे आएंगे, तब तक बहुत बहुत डिले हो सकता है, तो उस ताइम पे भी उस person को आपने court के प्रेटिंस करवाने के जूरत नहीं होती है तो हम लोग उसकी दीगी, अर्लियर स्टेट्मेंट को relevant मानने थे, court के अंदे है, तो यह आता है, इसके अंदे है, फिर आपका बोलता है इसे, rule that the oral evidence must be direct under section 30, but section 32 is an exception to this rule, मतलब oral evidence हमेशा आपके oral क्या होने चाहिए, direct होने चाहिए, उसी person के दबारा, जिसकी खुद की statement है, लेकिन यह जो dine declaration है, या 32 के अंदर दीगी, जो जी statement होंगी, वो सारे के सारे क्या है, relevant रहते हैं, वो exception मानने जाएंगे, here से evidence की, 32 का close 1 आपका dine declaration से deal करता है, dine declaration is a statement made by the person is dead, as to the cause of his death, वोई चीज़ जो आपको पहले बता है, कि अपनी मोत के कारण के बारे में बताता है और any circumstantial transaction which resulted in his death, या फिर आपकी ऐसी को transaction के अबारे में बताते हैं, जिसकी transaction के बाद उस person की death हो जाती है, तो वो आपकी dine declaration के अंदर मानी जाएंगे, dine declaration आपकी writing में भी हो सकती है, और अली भी हो सकती है, फिर आपका बोलता है कि person making dine declaration need not be under the expectation of the death, लेकिन जरूर ही नही अब जरूर ही नहीं है, उसको ऐसी anticipation हो कि उस चोट की वज़े से मेरी death होगी, लेकिन बाद में गर उसके death हो जाती है, तो the fire can be treated to be the dine declaration also, फिर आपका बात करता है, dine declaration shall be relevant only when the cause of death of the maker is in question, मतलब कि ये relevant तभी हो जाती है, जब उसकी मोत के उपर सवाल आते हैं, कि उसकी death कै सबस्राइ तभी जा कि उसकी हूरे पालेर स्सक्वा सवाल आते हो जो ज़े。 अरलियर स्सिरिक मेरी यसे खुरा मेरी चालीशलाशन वैले के who is dead at the time of the conviction to the person. फिर बोलता, dyendeclaration cannot be the sole basis of conviction unless it is corroborated with the independent evidences. इंडिपेंड जो भी evidence आ रहे हैं, उनके साथ जब तक की correlate नहीं कर जाता है, तब तक अपने आप में substantive piece evidence नहीं काया जाएगी. लेकिन अगर corroborate हो जाता है, तो फिर dyendeclaration अपके अपने आप में क्या हो जाएगी, एक substantive piece of evidence बन सकती है. फिर बोलता है, फिर बोलता है, when the court consider that the dyendeclaration is true and voluntarily the conviction can be made only on the basis of the declaration without any corroboration. अगर directly court को ये प्रूव हो जाता है, कि directly correlate हो पा रहा है, सब कुछ उसी से हुआ है, तो वहाँ पे क्या हो सकता है, अपने declaration देती, उसी को हम लोग क्या करेंगे, valid मन लेंगे, फिर बोलता है, बोलता है, बोलता है, फिर बोलता है, बोलता है, बोलता है, फिर बोलता है, higher value for the purpose of evidentiary value, मतलब कि evidentiary value के परपट से क्या होगा, कि highly value देनी पड़ेगी, इस परपट से, ताकि, किसको देंगे ये, जिस person को उसने statement दिये, उसको highly value कौन से को देंगे, जो code के अंदर दिया है, मैं इस state को बताईए, उसको highly value दी जाएगी, फिर बोलता, बोलता है, परपट से कोशन पूचे जा रहे हैं, उसके answer देने के लिए, जो capable होना चाहिए, तब ही जाकि उसको हम लोग relevant मान लते हैं, उसके अंदर हो बहुत सारी चीज़े दे रखिए, जैसे cause of business के अंदर हो सकता है, किसी ने किसी transaction के अंदर हो सकता है, किसी right या फिर आपके, कोई भी एक तरीके के अपनी custom को related हो सकता है, किसी person की जो relationship है, वो exist करते हैं कि नहीं है, इनकी regarding उसने कोई भी statement में दे रखियो, तो ये सारी चीज़े दे रखिये हैं, तो वो जाकि एक बार heading जूट पढ़ लेना, पेटी के परपद से, फर्स, सेकिंड, फॉर्थ, फिफ्थ, सेवन्थ, एट तक दे रखा है टोटल, तो आठ तक है विल की regarding भी हो सकते हैं, उनको जाकि एक बार आप चेक कर लेना, फिर बात आती है, फोर्टी वन से फोर्टी फोर्टी फोर्ट तक एक बार आप पढ़ लेना, सेक्शन को, जैसे रहा स्टूटी काटा दे रखा है, उनके बार में बात करी गई है, उनको एक बार जनरली पढ़ लेना, हम लोग चेप्टर पर आता है, उनके एक्सपर्ट ओपीनिन को लेकिए, फोर्टी फाइब पर, अब एक्सपर्ट पर्सं को नोगा, जो कि डील करता है, किसी भी स्पेशल मैटर के उपर, डेली यूजस में हो सकता है, जिसके बास स्पेशल स्किल्स हो, लेकिन क्या जूडिशल ओफिसर या फिर जज़ को हम लोग एक्सपर्ट बोल सकते हैं, कि क्या ये बात सही है या फिर नहीं है, तो उसके लिए आपके क्या हो नहीं कि स्किल्स की जूड़ते हैं, ना कि किसी पर्टिकुलर की कोई भी अपनी एक क्वालिफिकेशन के जूटने पढ़ती, तो 41 से लेकि 51 इनी चीज़ों से डील करता है, जनरली जो आपके थर्ड परसन के उपीनियन होंगों, उनको हम लोग नहीं मानते हैं, कोट उसको एड्मिंट नहीं करता है, लेकिन 45 से 51 तक जो दे रखें, उनके अंदर रेलेवन्ट रहता है, यह इस रूल की क्या है, अपने आप में एक exception बोली जा सकती है, बोलता है, इस section के अंदर आपके an opinion of the person specially skilled on the point of foreign law, इसके उपर आ जाता है, इंडियन लो आएगा, तो कोई आपकी रेलेवन्सी नहीं रखता है, आपके expert opinion लेकिन अगर बात करें, foreign law की तो इसके उपर पूछता है, मतलब कि इन में से किस point के उपर आपकी expert के उपर आपकी एक्सपर के अंदर पूछी जा सकती है, तो उसके अंदर कौन सा आजाएगा, आपका foreign law के अंदर आता है, science, art, question as to the identity of the handwriting, और finger impressions, etc. तो यह सारी चीजों के उपर आपकी relevancy रखता है, फिर आपके एक section आएगा 51, जिसके अंदर बात करता है कि जिन ground के उपर, मतलब कि अगर court ने उस expert person के, जो opinion उनको relevant मान लिया, तो court can also admit the admissibility, कि इन चीजों की? the grounds of such opinion, मतलब कि जिन grounds के उपर वो opinion based था, वो भी अपने आप में relevant हो जागा, अगर उसका relevant है, opinion खुद का तो उसकी skin न है, फिर person आपका बोलता है कि expert कौन होगा तो, ऐसा कोई भी person जो की acquired the special knowledge, skill and experience in any field, such as the science, art, language, etc. जिन से चीजों के उपर, किसी person की special skill है, तो वो person आपका expert बन सकता है, opinion जो है वो आपका admissible तब ही होगा, जब court is unable to form its own opinion on the subject, अगर subject के उपर किसी तरीके से court अपने opinion नहीं ले पा रहा है, अपने उस conclusion तक नहीं पहुच रहा है, तब जाके उसकी relevancy रहेगी, जो भी expert person ने अपनी opinion दिये, लेकिन अगर किसी matter को लेकि एक से ज़्यादा कोई भी opinion के लिए अपने एक से ज़्यादा अपने क्या बुलाएए, expert बुला लिए, और उस case के अंदर दोनों, दो या चार बंदे बुलाए, और उन सब के क्या हैं, अलग लग views निकल के आए, majority के अंदर अलग है, एक तरीके से, तो उस case में तो माना जा सकता है, लेकिन अगर equal में बढ़ जाते हैं, वो उनके opinion, तो court अपने आपके खुद के opinion भी निकाल सकते हैं, क्या expert evidence है, वो अपने आप में substantive evidence नहीं होगा, यह substantive piece of evidence नहीं होगा, it has to be corroborated by the other relevant facts also, फिर आपका बात करता है, expert opinion is a weak type of evidence है, which need the independent and reliable corroboration defect of the given case, फिर 46 आपका support or inconsistent with the expert opinion होगे, उनको भी relevant वाना चाहेगा, फिर किसी भी person की handwriting अगर चेक करनी है, तो उसके लिए expert की opinion लेने तो 45 में जाएगा, लेकिन एक तरीके से form में जाएं, 45A में भी जा सकते हो, फिर बोलता है कि section 47 के अंदर भी जा सकते हैं, जब किसी भी normal person के opinion लेने हो, normal person कोण होगा, who is acquainted with the handwriting of the other person, किसी भी person की handwriting के बारे में, जिस person को knowledge होगी, वो भी person अपने opinion दे सकता है, लेकिन वो expert नहीं बोला जाएगा, यह रहता है, उसके बाद आपका बोलता है, opinion on the relationship is relevant under section 50 of the act, और उसके बाद बोलता है कि tenant और uses के regarding अगर आपके कोई भी है, uses कोई भी है, उसके regarding अगर कोई भी opinion form करवाने हैं, तो section 49 के अंदर फोल कर जाएगा, तो यह इसके अंदर आपके expert opinion के regarding चीज़े हैं, फिर बोलता है कि character से related अगर आपके evidences की बात करें, तो 52 onwards होगा, 55 तक, तो इन चीज़े हों के अंदर आपकी relevance of the character, in the civil और criminal proceeding के अंदर बात करी गई है, जहां पर आपका civil proceeding के अंदर relevant होगा, उस case के अंदर आपके बात करेंगी, section 52 और 55 के अंदर, और 53 और 4 जो आपके वो बात करता है, criminal proceeding के अंदर आपके character के regarding, फिर 55 बोलता है कि जो भी damage जो आपके fix करेंगे होते हैं, उनको effect करने वाले कोई भी statement होगी, वो अगर कोई character है, किसी भी पसंद का ऐसा character, जो की किसी भी amount of damage को effect कर दे, तो वो 55 के अंदर फोल कर जाएगी, उसके उपर एक example है, suppose A and B है, वो आपके fiancé और fiancé है, उनकी शादी होने वाले है, शादी से जस्पहले लड़के को पता लग जाता है, कि the girl is not of the good character, तो उसके इसके अंदर वो क्या करता है, उस relationship को breakdown करना चाता है, कि मैं इसे शादी नहीं करूँगा, तो उसके इसके अंदर लड़की बोलती है, कि अब मिर से शादी कौन करेगा, तो मिर को compensation चाहिए, अब 20 lakh वो अगर वो claim कर रहा है, तो उसके इसके अंदर जो है, वो लड़का जो 20 lakh देगा, उसके टाइम पर वो अपने उस लड़की के character को सामने रख सकता है, उस character के base पर उस 20 lakh को हो सकता है, कि down to the 5 lakh उसको amount को देदे, तो यह क्या करता है, उस लड़की के character के वज़ए से amount of जो damage है, उसको effect किया जाना है, तो यह relevant हो जाएंगे, फिर बहुता good character is always relevant in the criminal processioning, but bad character is not relevant, bad character को relevant नहीं रखते, बैड जो आपको उसको कोई relevancy नहीं रख जाती है, लेकिन good character को हमेशा, relevancy दी जाती है, एस under section 360 हो गया, या फिर आपके जो probation of good, जो आपकी good offender के act है, goods conduct के बेस पे उनको कहा करें, probation के बेस पे छोड़ा जाता है, तो वहां पे relevant हो जाएगा, तो वो चीज़ें आ जाएंगे, फिर आपका बात करता है, explanation to 55, explain the word character which include the both, reputation disposition, generally the parties have to establish their case by proving the relevant fact, but there are certain exceptions, when the facts need not be proved, तो इसके अंदर 56, 57, 8, और 55 भी एक section आता है, वो भी आपको बात में बिदाऊँगा, अब इसमें बोलता है, 56 and 8, state that the when fact need not be proved, जहां पे court किसी भी matter को लेके, खुद अपने आप ध्यान में रखता हूं, उनको प्रूफ करने की जूरत नहीं है, तो वो जिनका judicial notice खुद रखता है, और दूसरा वो fact जिनको party ने खुद admit कर लिया, उनको भी प्रूफ करने की जूरत नहीं है, फिर बोलता है the facts which are judicial noticeable, need not be proved, फिर बोलता है example of judicial noticeable facts जो भी दे रखते हैं 57, के अंदर एक illustrative list दे रखते हैं, फिर बात आते हैं आपके oral or here evidences के regarding हैं, तो section number 59 ओन वर्ट से लेएंगे, अब जो भी oral है या फिर आपके जो statement है evidences हैं, वो आपके oral या फिर documentary दोनों हो सकते हैं, 59 आपका बात करता है कि all the facts except the content, जो आपके content of court, जो आपके documents हैं, may be prove by the oral evidence, मतलब सारे के सारी चीज़ां आपके oral ही proof कर सकते हो, लेकिन जो document के content है, उनको documentary ही evidence से proof किया जाएगा, फिर बोलता है oral evidence है कि जो statement है court के अंदर, वो permit करे जा सकते हैं, ये required to be made by the witnesses है, before it relation to the matter of the fact and inquiry, मतलब जो oral evidence है, वो court मांग सकता है कि इस भी witness को बुला कि आपको इसके statement देनी है, या फिर court admit कर सकता है parties को, कि आप अपने witness को बुला कि उनके oral statement में दिलवा सकते हो, fact को oral या फिर documentary इस चीज़ों के through proof किया जा सकता है, 60 बोलता है कि all the oral evidences must be direct होने चाहिए, 60 जो section आपके base evidence के उपर, best evidence के rule के उपर based रहता है, फिर 60 बोलता है, when the fact could be seen, heard, perceived by the sense, or must be proved by the person who actually seen, heard, or perceived this fact, बतब यह बोलता है directly की case के अंदर कि मैंने directly सुना था चीज़ों को, मैंने directly देखा है, मैंने directly उन चीज़ों को feel करा, तो उसी बंदे की statement आपकी जो witness है, या फिर आपके उसी witness को, हमने क्या मानना है की relevant मानना है, court के अंदर, जिस पसंद ने ये बोला कि मैंने directly सुन रखे चीज़े, तो hearsay evidence नहीं चलेगा, directly सुनी वे बातों को मना जाएगा, directly किसी पसंद ने देख रखा है, तो उसी की बात को court के अंदर हमियत दी जाएगी, तो ये रहते हैं, 60 जो है hearsay evidence को exclude करता है, and treat the hearsay evidence as no evidence at all, उसको बोलता है hearsay evidence, आपने कोई evidence होता ही नहीं है, hearsay evidence is not admissible, because the statement of the witness is not based on the personal knowledge, but only on what he heard from the others, किसी भी अधर पसंद जो सुन रखा, उन बातों को बताएंगे, खुद की कोई knowledge उसके अंदर continue नहीं करीगी है, इस वज़े से क्या करते हैं, कि hearsay बातों को हम लोग exclude करते हैं, उसको कोई evidence नि बानते, hearsay is only indirect secondary evidence, फिर बोलता है 6, 17 to 31, 32, 33, 34 to 38, 45 to 51, जैसे आपके डोकुमेंट से डील करते हैं, कि मतलब वो सारी चीज़े जो आपकी डोकुमेंट के अंदर हों चीज़े हो, वो original नहीं है, तो उसके case के अंदर हम लोग secondary evidence दे सकते हैं, primary कौन सा होगा, the document itself है, documentary evidence में जो भी डोकुमेंट है, जो की produce करे जाते हैं, court के अंदर inspection के परपर से, तो वो primary होंगे, मतलब जो original document हो, उसकी photocopy क्या होगी, secondary चला जाएंगे, documentary evidence में भी primary और secondary हो सकते हैं, 61 आपके बत करता है कि, उस document को content को क्या है, हम लोग प्रूव करते हैं, primary evidence से या फिर secondary से, further section 64, आपका best evidence के rule को बताता है, according to which all the document produced, before the court shall be proved by the primary evidence itself, जनरल रूल यह रहता है कि primary से करो, लेकिन अगर primary available नहीं है, तो आप secondary भी जा सकते हो, फिर बोधा सरकम्सांसे, जहां पे आपके 65 के अंदर दे रखे हैं, जिन सरकम्सांसे के अंदर हम लोग क्या कर सकते हैं, secondary evidence को court के अंदर produce हो, जो कर सकते हैं, अब 62, 63 यह चीज़ यह आपको पढ़ने पढ़ेंगे, 63 के अंदर बतायागा है कि कौन कौन से document है, किस तरी की सिसको secondary evidences बोला जा सकता है, कौन से primary होंगे, 67, 2 आपको पढ़ना है, फिर आपका बात करता है, there is an exhaustive list of kind of secondary evidence, admissible in the section 63, 63 के अंदर आपके exhaustive list दे रखिए, जिसके अंदर बोल सकते हैं, कि इन evidences को हम लोग प्रूव कर सकते हैं, या फिर court के अंदर admissible कर सकते हैं, as in secondary evidence, फिर बोलता है, secondary evidence means and include the certified copies, copies made by the mechanical process, mechanical बोलन मतलब की copy आपने थी, वो तियार कर रखिए machinery way में, तो वो सब कुछ, copies made from or compared with the original or counterpart of the document, oral account of the content of the document, ये secondary के अंदर चले जाएंगे सारे, फिर आपका बोलता है section 65, circumstances बताता है, जहां पर आपके जो list दे रखिए, कि कब secondary evidence आपके allowed करे जा सकते हैं, अभी primary अगर किसी opposite party के पास है, वो ले के नहीं आ रहा, तो आप secondary लेयाओ, primary evidence जल के खतम हो चुका, destroy होगा, खो गया कहीं, उस वाद को प्रूव कर तो secondary लेयाओ, तो ये चीज़ें 65 के अंदर बता रखिए हैं, कब कब allowed होंगे, जहां पर जो original document is in the position of the adverse party, or person legally bound to produce, where existence or content of the original is admitted, जया फिर original document has been destroyed or lost है, या फिर original document is not easily movable, जया फिर document आपका जो और जो आपका पॉब्लिक नहीं चरका है, तो secondary ही ले क्या होगे, फिर बोलता है, certified copy of a document is allowed, या फिर आपके original consistent of the numerous account, बहुत सारी copies हैं, उनको court के इंदे प्रूव निकरना, secondary evidence आपके ले क्या सकते हो, तो वहाँ पे 65 fold करेगा, फिर बात करता आपके public और private document की, जो की 74, 5 और 6 कंदे दे रखा है, 74 आपका deal करता है कि public document आपकी किन-किन चीज़ों को बताएगा, 75 बोलता है public document की, छोड के कोई भी और होगे, उन सब को private document बोला जाएगा, जो भी होँगे उन सब की private की, या public document जो उनकी copy क्या होगी, 76 कंदे बे लगी, जो की किसी officer की, उसके possession में होगी, तो वहाँ पे आप अपलाई करोगे, फीस जमा करवाएगे, उसका certified copy आपको मिल जाएगी, फिर बोलता है, certified copies of the public document shall be presumed as a genuine, उसको genuine माना जाते हैं, फिर आपके 79 to 90 तक आपकी presumption के बात करी गई है, डोकुमेंट के regarding, उनको एक बार आप just contents को पढ़ लेना, इंडेक्स बेस कोशन रहता हैं वहाँ से, फिर आपके burden approve की बात करी गई है, उनसे पहले एक बार, 91 और टू के अंदर आ जाते हैं, 91 आपका बात करता है, कि जब भी किसी contract से लेटर आपके terms send है, terms है, condition हो सकते हैं, या फिर आपके other disposition of the properties हैं, उन सब चीजों को, एक बार अगर document के अंदर लिख लिया गया, तो उनके oral evidences आप नहीं दे सकते, वो document itself आपको prove करना पड़ेगा, court के अंदर itself document आपने produce करना है, लेकिन हो सकता है, वहाँ पर उसकी secondary evidence को allowed कर दिया जाए, तो ये 91 है, 92 के अंदर बोलता है, उनके बाद भी अगर कुछ separate account, separate मलगी, वो सारे document जो 91 में प्रूव हो चुक है, उनके बाद उसी को continue करता है, 92, जिसके अंदर बताएगा है कि उसके साथ कुछ प्रोवाईज हो, अच्छ है प्रोवाईज हो, जिनके अंदर आपने कुछ चीज़ें rating में कर ली, लेकिन उसके बाद आपने कुछ और ली भी कर रखे हैं, तो उन और लवाणों को allowed किया जा सकता है, 92 के अंदर लाइक कि A और B ने कोई भी एक rent agreement तेहर कर रखा है, कि 1st of January से मेरा जो rental मकान जो है, वो आपके किराय के अंदर में आ जाएगा, आपकी possession में आ जाएगा, लेकिन actual में वो पांच तारिक को आता है, तो क्या जो उसको rent है, वो एक तारिक से देने पड़ेंगे हैं, तो फिफ्ट से देगा वो, तो ये बाद जो फिफ्ट वाली थी, वो उसने document के अंदर नहीं लिखे, मतलब any statement regarding which the document itself is silent, जैसे A और B का पैसे का लेन देन हुआ था writing में, कि मैं एक January को पैसे लिके जा रहा हूँ, और एक March को पैसे वापिस दे के जाऊँगा, एक March को देने से पहले उसने 26 फरवरी को पैसे वापिस कर दिये, लेकिन वो जो document था, जिसके अंदर ये बात है लिखी तो उसको cancel नहीं करा था, अब जो A पैसे ने जिससे पैसे उदा लेकि गए था, मतलब creditor, वो एक March को क्या करता है, court में जाकि case वापिस कर देता है, कि एक March को देखो जी इसने पैसे वापिस मेरे को नहीं करें है, तो इस चीज के regarding क्या है, भी अपने oral evidences दे सकता है, कि मैंने 26 पैसे दे दिये थे, लेकिन उसको cancel है, जो नहीं करा था, तो ये 92 के अंदर फोल करेंगे, फिर आपके 93 से लेके, और 100 तक आपकी कुछ एक तरीके से अपनी irregularity की बात करीगे है, ये मतलब किसी के अंदर अगर किसी तरीके की latent और patent ambiguity की बात करीगे है, irregularity, sorry, मतलब ambiguity की बात करीगे, जहां पर कमी है, तो कुछ है जहां पर patent है, कुछ आपकी latent ambiguity है, patent मतलब कि सामने से पता लगती हूँ, section 93, 94 के अंदर, 95 to 98, 9 तक ये आपकी latent है, यहां पर आपको detail में जाके चेक करना पड़ता है, तब जाके आपको पता लगती है, इसके अंदर कुछ कमी है, तो उन कमी हो को दूर करने के लिए court आपकी evidences allowed कर सकता है, लेकिन अगर patent nature की है, वहां पर court आपको allowed to prove the existence or non-existence of any fact which he hazard, जो भी उसने बोल रखा है, उनको prove करने का burden उस person के उपर है, फिर 101 है, वो आपका substantive law और job की pleading है, उनके matter को एक तरीके से prove करने का burden डालता है 101 में, फिर 102 आपका बात करता है, owners of proof के अंदर, जो की shiftable nature का 101 के अंदर shift नहीं होगा, एक parity completely अपने effect को वो ही prove करेगी, जिसने उसको बोल रखा है, और जबकि 102 क्या है, कि shift होता रहता है, पहले ए ने बोल दे कि इसने चोरी करी है, तो वो मना कर रहा है, बोलता है कि उस time पर तो मैं पर ले रहा हूँ, मैं वहाँ था ही नहीं, अब वापिस आपका जो burden of proof shift हो गए, क्या आप proof करोगी, यह वहाँ पर नहीं था, तो यह सारी चीज़ आपके क्या हो, 102 में जाएंगे, burden of proof as mentioned in 102 never shift, but owners of proof as mentioned in 102 always keep shifting, in criminal proceeding, the burden of proof lies upon the prosecution and civil cases के अंदर आपके plaintiff पे, prosecution पे fall करेगा, criminal cases के अंदर और आपका जो plaintiff है, उसके उपर fall करेगा अपना burden of proof किसके उपर, जो plaintiff हो उसके उपर, फिर burden of proof may be divided further into two points, mainly burden of proof as a matter of law, और pleading, और burden of proof as to the matter of adducing evidence, evidence, produce करने का भार, और अपने जो matter बता रख्या, pleading के अंदर लोग का, उनको proof करने का भार, यह दो अलग लिग चीजी है, फिर आपके other rule regarding the burden of proof has been given under section 103 to 111, अब 110 है, जिसके अंदर आपका ownership के regarding आजाता है कि कोई भी ऐसा person जो की किसी property की possession में है, उसको माना जाएगा कि यह owner है, मतलब possession is the burden उस person के उपर होगा, possession के regarding एक तरी किसे, मतलब simple सी बात यह है कि जिस person, जिस के लाठी है, simple मत यह है, जो property जिस person के possession में होगा, उसको presume to be the owner माना जाएगा, अब दूसरी party को प्रूव करना पड़ेगा कि इसने adverse position है, यहां पर इस person का और इसका owner मैं हूँ, तो यह रहता है 110 के अंदर, तो आपका 105 जो है वह आपका deal का था बड़न उप्रूव इडिफेंस इंदी क्रिमिल IPC की general exception के अंदर fall करता है, तो उसी को वह प्रूव करना पड़ेगा, तो यह section 105 है, फिर इस deal with the burden of proof of exception of the defense in the IPC और any other exception in any other law for the timing in force, फिर बोलता है, accused can prove his case under section 105 by the standard of prepondence of the probability also, 106 बोलता है कि कोई भी अगर special factor, special factor उस person की knowledge में है, तो specially किसी person की knowledge में होगा, तो वही person उसको prove करेगा, last in theory भी आपकी बताएगी है, section 7 में भी आएगी, यही चीज़ और 106 के अंदर भी बताएगी है, फिर 106 आपका बोलता है, based upon the maxim है, res ipsa loquitter, res ipsa loquitter है, which means the things speaks for itself, फिर बोलता है कि a person prove to have been living within 30 years, shall be presumed that he is alive, अगर किसी person ने बोल देगी, यह पिछले 30 साल के अंदर जिन्दा था, तो उस person को वो prove करना पड़ेगा, जो कि आपके section 107 के अंदर fold करती है, continuity of things की presumption लगाए जाती है, 107 के अंदर, 107 क्या है, deals with करता है, presumption of life के regarding, और presumption of death के लिए आपका 108 है, जहां पर अगर किसी person के बारे मे पिछले 7 साल के अंदर किसी ने कुछ नहीं सुना, तो presume to be debt, फिर आपका presumption जो आपकी 7 और 8 के अंदर होती है, वो दोनों आपकी क्या होती है, revertable nature की रहती है, फिर बोलता है 108 के अंदर की 7 यर बाला जाएगा, naturally जिसके दबारा सुना जाना चाहिए था, उसने कुछ नही 1-2 है जिसके regarding बताया आपको कि किसी भी बच्चे के legitimate के regarding है, मतलब पैत्री जो है, मतलब कि उसका पिता को नहीं, इस बात को प्रूव करने के लिए जहां पर आपको जूर्थ पड़े तो यहां पर क्या होगा, एक का फादर वो ही है, जिसकी शाद्धी किसी ओरत से हुए तो उससे उसका बच्चा होगा, during the continence of such legal marriage, तो वो आपका उसका legitimate बच्चा मने जाते हैं, लेकिन अगर exception भी बात करें, तो exception आपकी क्या रहेगी, उसकी non-excess को prove कर दे, तब मने जाएगा, फिर both the purpose of 1-1-2 is to protect the chastity of the woman and father, further to prevent a child from being bald, called the bastard, ये रहते हैं, फिर a non-assess can be displaced by the strong prep contents of the evidences and rule of beyond reasonable doubt is not applicable, फिर presumption जो भी raise करी जाती है, वो आपकी displaced करी जा सकती है, DNA test के दबर आभी, फिर आपका 113, आपका A आ जाता है, 113 A बात करता है, evidence actor provides that the court may presume that the commission of suicide by a woman had been abated by her husband or of any relative, मतलब 306 IPC, उसके बाद आपकी ये कुछ reason दिखा दी जाएंगे, कि husband या फिर husband के family ने क suicide का रखा जो की merit थी, तो 113 A में presumption लग जाती है, अपने आप में क्या रहेगी, retrospective application रहती है, 113 A की, insert किया गया था, 1983 की amendment act के तुरू, फिर 113 B हैं आपका वो deal करता है, presumption as to dowry death है, 304 BIPC के साथ आपको पढ़ना, इसमें, फिर बोदा, under this section the court shall presume that the accused has caused the dowry death, and it is shown that soon before such death, the woman had been subjected to cruelty and harassment by the accused for the dowry, 113 के अंदर आपका 304 B के अंदर भी आपकी सेम चीज़ है, फिर आपकी जो presumption 113 B के अंदर वो आपकी rebutable nature की रहती है, 114 A है, उसके अंदर sexual offenses को लेके consent के उपर, सवाल जहां पर आता है, तो उसकी presumption के regarding 114 A आपका आ जाता है, फिर on proving that the sexual intercourse between the accused and the prosecutors, the court shall presume that the rape was committed without her consent, फिर presumption 114 A के अंदर आपकी कैसी है, rebutable nature की रहती है, फिर 115 आ जाता है, 115 आपका deal करता है, सोपल के साथ है, सोपल का मतलब होता है, जब भी किसी person एक statement दी है, और उस statement के base पे, दूसरे person ने कुछ भी action ले लिया, तो जो previously statement देने वाला person था, उसको अपनी बात स person है, उनको पिछे नहीं अटना दिया जाएगा, यह 115 है, फिर आपका 116 and 7 आपका जो है instance of stopple by the contract की बात करता है, stopple अपने आपने रूल of evidence की बात करता है, principle of, जो stopple है, based on the maxim, allegiance, contraria, non, endidas, which means a person, allegiance, contrary, fact, will not be heard, मतलब कि एक बार पहले कुछ और बोल रहे थे, आज कुछ और हो, तो contrary statement को allowed नहीं करा जाएगा, फिर आपका इसको जो found किया गया था, doctrine of stopple को, पियर वसे, जो आपका पिकार वसे सियर्स की case के अंदर, आपका English case था, पिकार वसे सियर्स, उस case में first time उसको recognize किया गया था, फिर आपका किसलिए ले के आए थे इसको, क्या purpose है, तो to prevent the fraud and security for the justice within the parties, फिर rule of stopple application के अंदर only in civil cases के अंदर रहती है, civil proceeding के अंदर, criminal proceeding के अंदर, इसकी कोई applicability नहीं है, purpose क्या है, representation made by a person to the other, मतला stopple यहाँ पर होगा कि represent कर सके अपने आपको, वो सही तरीके से fraud commit ना कर सके, फिर आपका बोलता है, कि representation कैसी हो सकती है, by declaration हो सकती है, act हो सकती फिर बोलता है, person must have believed that the representation active, जो भी act कर रखा है, उस ही साब से, मतला किसी person ने कोई भी अपनी representation दी है, उस ही साब से, वो person जो सामने वाला है, उसने act कर रखा है, तो उसके बाद उसको, एस्टोपल में डाल देंगे, कि आप अपनी बात से पीचे नहीं अच सकते हो, the person making statement cannot be allowed to deny the truth of representation, अब नहीं बोल सकता है, कि मैंने उस ताइम पर जूट बोलना था, फिर बोलता है, जहां पर किसी person की duty to speak थी, फिर भी वो चूप रह रहा है, तो भी यहां पर एस्टोपल लग सकता है, या फिर जहां पर किसी person की उपर, इस तरीके का एक duty था, कि वो उसको बोल क बतानी पड़ेगी, या फिर अपने facts को disclose करना पड़ेगा, लेकिन फिर भी नहीं बता रहा है, तो इस तोपल के थिरूस के उपर, बाउनेशन लग जाएगी, representation of mere intention to do something, cannot amount to the estopal, अगर किसी person की intention का अगर बात करें, representation करने की, तो वो अपने आप में इस तोपल नहीं आता, फिर promissory estopal है, representation must be of the future intention, estopal कैसा हो सकता है, record by deed or by conduct, doctrine of promissory estopal is also called as the cozy estopal, या फिर new estopal उसको बोला जाता है, फिर ये किसी minor के खिलाफ आपका operate नहीं करता है, फिर आपके estopal shall not apply against the unlawful transfer of property, अगर किसी ने unlawfully ऐ थरीके से transfer of property कर दिया, तो उसके उपर भी आपका estopal apply नह estopal shall not be applicable, अगर दोनों parties को truth पता है, मतलब ये बोलता हूं कि I want to sell this particular book, and you are also aware of this particular fact that I am not the owner of this book, but still you are buying this book, तो इसका मतलब क्या होगा, आपके उपर estopal मेरे उपर apply अब नहीं होगा, मतलब आपको पता था कि मैं owner नहीं हो इस book का, फिर भी आप खरीद रहे हो, और मैं आपको statute के किलाब किसी act या फिर sovereign और point of law के उपर estopal apply नहीं होगा, दोनों parties को जो fact बता है तो ये भी अपका फिर apply नहीं होगा, किसी भी educational institution के किलाब भी estopal आपका apply हो जाता है, क्यूक का case था है, क्रिशनर versus क्यूक, फिर 116 आपका principle of estopal declared that a tenant or licensee cannot dispute the title of his person, और landlord or licensor during the content of tenancy or licensee, या फिर tenancy उसके regarding कोई भी आपका tenant वगरा, अपने owner की ownership को deny नहीं कर सकता, तो ये stop लग जाएगा, फिर आपका 118 to 121 और 133 ये आपके बाता सकती है, witness के regarding की who can testify, तो every person जो is unable to testify, तो उस person को बोल सकता है, इसके अंदर आपका minor हो सकता है, lunatic हो सकता है, उनके उपर कोई रोक देने में able नहीं है, तो उस time पे उसको रोका जा सकता है, बात की सारी situation में, अगर कोई भी पागल है, उसको समझ आ रहा है, उससे पूछें कि आपको किसने पिल्टा, वो किसी person का नाम ले रहा है, तो वहां पे वो person आपका testive है, जो कर सकता है, 118 आपका यहीं बात करता है कि all persons are competent to witness, but these points, yeah these persons must not be incapable of giving evidence or understanding the question put to them because of the tender age, extreme old age, छोटी age की वज़े से, बहुत ज्यादा age की वज़े से, या फिर आपकी disease की वज़े से, या इसी तरी की कोई और आपकी बिमारी हो सकती है, कोई और कमी हो सकती, जिसकी वज़े से वो person आपका rational answer नहीं दे सकता, तो वो testify नह इस में भी a competent witness हो सकता है, अगर वो capable है किसी भी question को समझने में और उसका rational answer देने में, फिर evidence आपका बच्चे के दवारा जो दिया जाएगा, उसको अपने आप से ignore नहीं करा जाएगा, rule of prudence must consider such evidence with clause scrutiny, बच्चा मतलब कि मां के regarding बता सकता है कि मेरी मां को मेरी दादी ने पी is as attached to any injured in the case of any other crime, जैसे injured party का आपका एक competency रहती है, वैसी ही rape prosecutors की भी रहती है, फिर decoy witness जो भी होंगे used to trap the accused in the police trap and the evidence is given by a trap or decoy witness at par with the interest evidence, 119 आपका बात करता है, oral के regarding अगर कोई भी पसन ऐसा जो की unable to speak है, जो बोल नहीं सकता, अगर उस चीज़ को उस बंदे ने लिखित में स सारी चीज़े दे दी तो उस written document को भी oral आपके document के तोर पर यूज किया जा सकता है, फिर बोलता evidence given by the deaf और dumb witness shall be dimmed to be the oral evidence उसको मना जाएगा, फिर for recording the evidence of dumb witness shall take court क्या कर सकता है, ऐसे सिंदे सकता है, किसी भी interpreter की, आप a special educator की और उसकी statement को भी record videography के तरह को रहा जाएगा, फिर 120 आपका provide करता है कि proceeding between the husband and wife, both husband and wife are competent witnesses as against the one another, अब उसके बाद आपके कुछ privileged communication की बाद आजाती है, 120 से लेके further आगे section के अंदर, तो 121 से 129 तक जाएगा, तो 121 आपका deal करता है magistrate और आपके जो भी judges हैं उनके उपर की यहां पर यह आपको knowledge कहां से पता चली, यह बात आपको कहां से पता लगी, यह बाते हैं, साथ में इसके अंदर arbitrator भी आ जाएगा, तो judge magistrate और arbitrator 121, 122 आपका बोलता है husband और जो wife हैं, उन्होंने आपस में अगर during the continuous of the valid marriage, अगर उन्होंने कोई भी statement एक दूसरे को बता रखे हैं, कोई information दी हैं, तो वो disclose करने के लिए उनको competent नही किया जा सकता है, जब तक कि एक दूसरे के खिलाब कोई भी criminal proceeding नहीं चलती हो, 126 से लेके 129 तक आपका professional communication के बारे में बात करीगे, जैसे advocates वगरा हैं, तो उनको जो भी बाते बताई हैं, professional advocate हैं, जो भी वो हैं, या फिर आपके जो भी official आएंगे उनको बताते हैं, तो 126 आ आपका वकील, attorney, leader, legal advisor, या फिर आपका illegal profession का कोई भी officer है, तो उनको allowed नहीं करा जाएगा, जो भी उनको statement दिया, वो आगी किसी को बताने के लिए, लेकिन अगर उन्होंने कोई भी statement उनको पता लगी, जिससे कि वो fraud कराने वाला है, उनका client, तो वो आगे disclose कर सकते हैं, सेम ब लेकिन अगर 122 तो वो आपकी जो है, वेव नहीं करी जा सकती है, फिर 134 जो section अब आपके number के बारे में बात करता है, कि जो evidences है, to be weighted होना चाहिए, counted नहीं है, मतलब no particular number is mentioned, और no minimum number is mentioned for the witnesses की, कितने minimum witness होने चाहिए, ऐसा कुछ नहीं दिया गया है, 132 के अंदर यही बता रह number of witnesses required to be examined to prove the case, फिर आपका बोलता है, court can rely on the witnesses of a single witness and there is no legal bar for the convicting a person on a sole testimony of the single witness, मतलब एक single witness को statement दी, उसके बेस भी सजा हो सकती है, ऐसा कुछ नहीं, court को रोक नहीं लग सकती, कि हम लोग उसके पर सजा पास नहीं करेंगे, बात करते हैं, accomplice की, अब accomplice कोन होता है, कि जहां पर police ने arrest कर लिया, अब उस person के किलाफ कोई evidence नहीं मिल रहा कि वो person भी शामिल था किसी offense को commit करने में, तो अब को accused person को एक offer दिया जाएगा, कि आप एक सरकारी गवा बन जाओ, और गवा बनने के बाद आप क्या करोगे, अपने जो साथ ही था आपका, जिसने भी offense आपके साथ म person ने अगर वो अपने दोस्त के खिलाफ या अपने साथी के खिलाफ अगर witness बन जाता है, सरकारी गवा बन जाता है, तो उसको हम लोग accomplish देते हैं, अब उसको क्या मोलेंगे, accomplish की परिवेशा उसको देते हैं, अब accomplish बोले जाने के बाद, उस person को क्या conviction दे सकती है, जो accused person था co-accused, उसका जो भाग रखा उसको अगर मिलने पर, क्या उसको सजा देना, validity रखता है, या फिर valid नहीं होगा, क्या completely accomplished की statement के पर विश्वास करा जा सकता है, ये section 133 हमें बताता है, अब क्या बोलता है, accomplish is a person who participated in the crime, in some और other way, किसी भी way के अंदर वो उसने शामिल हुआ हो सक person ने statement जब दी, तो ऐसा show हो रहाए कि हाँ, वो person शामिल था, उस offense के अंदर, तो तब वो आपका person बन जाता है, accomplish, फिर बहुता है, accomplish, may participate in the crime as principle or accessory, principle मतलब main offender वही हो सकता है, या फिर accessory मतलब helper हो सकता है, तो 133 को हम लोग पढ़ते है, 114 B के साथ, जो आपकी illustration भी है, उसको deal with the evidence of the accomplice, 133 आपका बोलता है, जब भी किसी person की statement के उपर accused, जो को accused था, उस person को अगर सजा देने, तो वो illegal नहीं होगा, ये बात करता है, 133 के अंदर, जब की 114 की illustration B हमें बताती है, कि आपको alert रहना चाहिए, जब भी आप उसको conviction दे रहे हो, उस time पे आप थोड़े से alert र आपने दोस को दोखा दे सकता है, तो court को भी वो एक तरीके से fraud कर सकता है, तो duty statement भी हो सकते है, आपको alert रहना चाहिए, तो ये 114 की illustration की बताती है, there is a difference between the accomplice and co-accused, and the co-accused person is not necessarily always be an accomplice, co-accused में और accomplice में अपने आप में फरक रहता है, लेकिन co-accused जो आपका accused person है, वो 133 of the act says that the conviction based on the sole testimony of an accomplice shall not be illegal, sole testimony के उपर अगर co-accused को सजा दे देते हैं, तो ये अपने आप में illegal नहीं होगा, अब बात आती है आपकी witnesses की कि उनकी examination करी जाएगी, जब भी आपका, the order of production and examination of the witness has been mentioned in section 135 of the Indian evidence, the production and examination of the witness shall be regulated by the law and practicing relating to the civil and criminal procedure respectively, मतलब की court जब भी examination करेगा, किसी भ फिर criminal cases के अंदर, तो वो उसी law के हिसाब से करेगा, जो law उस particular matter के लिए अपका establish कर रखा है या फिर बना रखा है, as like CRPC और CPC के साब से तो वो ही रहेगा, फिर बोलता भी, and there is no law as to the order of the production and examination of the witness, the court is free to use its discretion, जहां पर कोई भी law आपका production और witnesses के regarding कोई भी परसन आपका examination के ल गई है कि judge competent होता है, ये decide करने के लिए कि evidence को admissible करना है, admission उसका होना चाहिए, या फिर admit नहीं करना चाहिए, ये 136 की पावर है, फिर बोलता है, the judge shall have the power to ask the parties as to what manner, in what manner the judge being deposed would be relevant, वो judge पूछ भी सकता है, parties के किस manner के अंदर ये चीज़े use होनी चाहिए, फिर बोलता है, question of admiss of the evidence shall be decided when it arise and should not be deferred until the judgment is passed, कि मतलब, जो आपके evidence produce के गए, उसके admissibility को लेगा, जो भी कोशन हो, वो decide किया जाएगा, जब वो उसके उपर सवाल उठता है, otherwise आपका वो deferred रहेगा, उसको defer नहीं किया जा सकता, जब तक की judgment आपकी finally passed महीं हो जाती, 137 and 138 आपकी बात करता है, examination के रहा नहीं, examination किस तने परकार के हो सकती है, और examination का order क्या रहेगा, तो examination के अंदर आपकी कैसी रहती है, chief examination रहता है, उसके रदा आपकी cross examination रहती है, फिर अपनी re-examination रहती है, अब cross examination के अंदर, और chief examination में क्या होता है, examination chief मतलब कि वो parity जिसने अपने खुद के witnesses बुला रहे थे और आपकी opposite parity का जो advocate है, वो question पुछेगा, तो cross examination है, और उस cross examination के base पे अपने ही बुलाएगे witnesses को दुबाना से जब आप examination करोगे, वो अपने अपने chief examination है, इसका order भी रहता है, examination chief, cross examination, उसके बद आपकी chief, अपनी re-examination है, तो यह भी 137 के अंदर बताएगी है, फि required पड़े तो, फिर बोलता है leading question, मतलब ऐसा कोई भी question जो की answer को suggest करता है, खुदी question, क्या तुम्हारा नाम अंकित है, क्या तुम्हारा नाम परम है, तो यह चीज़े जब सवाल पूछेगा, तो मतलब यह अपने आप में क्या हुआ, एक leading question है, तो बोला leading question deal with in section 141 to 143 of the internet, फिर बोलता है leading question cannot be asked in the examination chief, मतलब अपनी ही parity से खुद के सवाल पूछ रहे हो, क्या आपका नाम क्या है, इस तरीके क्या आपका नाम क्या अंकित है, यह आप अपने ही बुलाएगे witness से ऐसा कुछ नहीं पूछ सकते हो, यह फिर examination के अंदर नहीं होंगे, तो यह चीज़े आ जाता है कि deal करता है situation when a previous statement of the witness can be used for the purpose of contradiction, contradiction करने के purpose से जब use करे जाएगे 145 लग जाएगा, और फिर आपका बात करता है 157 के अंदर, that if the witness may be corroborated by his previous statement, अगर जिस परसन ने previously को statement दे रखे उसके थूरू उस परसन को खुद को ही corroborate किया जा सकता है, तो 157 अजाएगे, उससे पहले 154 बात करता होस्टाइल witness की, होस्टाइल मतलब की एक person जिसने की किसी person को, मतलब as suppose की एक A party है, उसने अपने witness के तोर पे किसी B person को बुला रखा है, और वो B person उसके favor में statement देने के बजाए, उसी के against में statement देने लग गया, तो इसका मतलब क्या हुआए, वो होस्टाइ खुद जिसने उसको witness को बुला रखा, वो cross examination वाले भी question बूच सकती है, तो ये 154 के अंदर hostile witness बताया गया है, उसके regarding कोई hostile witness word यूज नहीं कर रखा, किसी provision में evidence act के अंदर किसी section में use नहीं है, लेकिन ये provision होते हैं कि ये आपका hostile witness बोला जाता है, the term hostile जो आपकी used or defined नहीं क लिए वो person आपका willing नहीं होता है, तो वो person आपका hostile witness कहलता है, a person can cross examine his own witness when he become hostile, जिसने बुलाया था, वो उसको cross examine कर लेगा, evidence of the hostile witness is admissible in evidence and there is no bar to convict the accused upon the testimony of the hostile witness if it is corroborated with the other reliable evidences, अगर आपका hostile witness होने के बावजूद भी other witnesses से corroborate हो रही है उसकी बात है, तो क्या है, उस accused person को, उ hostile witness की statement के उपर भी punishment है, जो दी जा सकती है, फिर credit of the witness may be impeached by the cross examination है, यह 146 वाले आ जाएंगे, 158 के अंदर आपके आ जाते हैं, तो यह सारे section आपको एक बढ़ने पढ़ेंगे, वहते credit of the witness may be impeached by his cross examination by the testimony of the other witnesses, by proving that such witness has been bribed or by any other former inconsistent statement given by such witnesses, इनको पढ़ लेना, 159 आपका बात कर करता है, memory को refresh करने की, एक general section है, numbering याद करनी है, 162 आपको पढ़ना है, production के regarding है, उसको translation के regarding है, production of document के regarding, उसके बाद उस document को जो की produce के गए code करने, उसको code जो है, वो impound भी कर सकती है, तो यह चीज़ आपकी CRPC के कौन से section में दे रखी, एक बार comment करके मैं को बता होगे, फिर the proper of obtaining, एक तरीके से आपकी proper proof of the case, case के proper proof को found करने के purpose से, judge की unlimited power है, कि वो कोई भी कोशन पूच सकते है, लेकिन subject to the provision of privilege questions, वो उससे नहीं पूचे जाएंगे, उसके बाद उसके अंदर प्रोवाईज होदे रखा है, कि जो भी judgment होगी, वो आपकी relevant और proved fact के उपर ही होने चाह और बोलते हैं, no trial for the irregularity, किसी भी irregularity के purpose से आपका कोई नया trial चलाने की जूट नहीं है, उसके अंदर उस irregularity को remove करेंगे, और अपने case को आगे चलने देंगे, तो यह आपका evidence act था, in short बोल सकता हुआ है, इसको यहाँ पे, जिसको हमने discuss किया, thank you so much watching this video, अगर आपको वीडिय हमारा channel बना हुआ हो, उसको भी join कर सकते हूँ, thank you so much watching this video, good luck for you